मैं गणेश जी को प्रणाम करता हूँ, शिव जी को प्रणाम करता हूँ, विष्णु भगवान को प्रणाम करता हूँ, ब्रह्मा जी को प्रणाम करता हूँ, सभी देवी देवता, यक्षों, पितरों सभी को प्रणाम करता हूँ। प्रहलाद, नारद, पराशर, पुंडरीक, व्यासाम्बरीश, शुक, शौनक, भीष्म, दालभ्यान, रुक्मांगद, अर्जुन, विभीषण आदीन पुण्यानिमान परम भागवतान स्मरामि। शुरू करते हैं चौदहवां अध्याय, ब्रह्मा जी के द्वारा भगवान की स्तुति। ब्रह्मा जी ने स्तुति की, प्रभु एकमात्र आप ही स्तुति करने योग्य हैं। मैं आपके चरणों में नमस्कार करता हूँ। आपका यह शरीर वर्षाकालीन मेघ के समान श्यामल है। इस पर स्थिर बिजली के समान झिलमिल झिलमिल करता हुआ पीताम्बर शोभा पाता है। आपके गले में घुंघची की माला, कानों में मकराकृति कुंडल तथा सिर पर मोर पंख का मुकुट है। इन सब की कांति से आपके मुख पर अनोखी छटा छिटक रही है। वक्षस्थल पर लटकती हुई वनमाला और नन्ही सी हथेली पर दही भात का कौर, बगल में बेंत और सींगी तथा कमर की फेट में आपकी पहचान बताने वाली बांसुरी शोभा पा रही है। आपके कमल से सुकोमल परम सुकुमार चरण और ये गोपाल बालक का सुमधुर वेश, मैं और कुछ नहीं जानता, बस मैं तो इन्हीं चरणों पर निछावर हूँ। स्वयं प्रकाश परमात्मन, आपका यह श्री विग्रह भक्तजनों की लालसा अभिलाषा पूर्ण करने वाला है। यह आपकी चिन्मयी इच्छा मूर्तिमान, इच्छा का मूर्तिमान स्वरूप मुझ पर आपका साक्षात कृपा प्रसाद है। मुझे अनुग्रहित करने के लिए ही आपने इसे प्रकट किया है। कौन कहता है कि ये पंचभूतों की रचना है? प्रभु, ये तो अप्राकृत शुद्ध सत्वमय है। मैं या और कोई समाधि लगाकर भी आपकी इस सच्चिदानंद विग्रह की महिमा नहीं जान सकता। फिर आत्मानंद, आत्मानंद अनुभव स्वरूप साक्षात आप ही महिमा को तो आपकी, आपकी ही महिमा को तो कोई एक एकाग्र मन से भी कैसे जान सकता है प्रभु? जो लोग ज्ञान के लिए प्रयत्न ना करके अपने स्थानों में, अपने स्थानों में ही स्थित रहकर केवल सत्संग करते हैं और आपके प्रेमी, प्रेमी संत पुरुषों के द्वारा गाई हुई आपकी लीला कथा को जो उन लोगों के पास रहने से अपने आप सुनने को मिलती है, शरीर, वाणी और मन से विनय अवनत होकर सेवन करते हैं। यहाँ तक कि उसे ही आप अपना जीवन बना लेते हैं, उसके बिना ही जी नहीं सकते। प्रभु, यद्यपि आप पर त्रिलोकी में कोई भी विजयी विजय नहीं प्राप्त कर सकता, फिर भी वह आप पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। आप उनके प्रेम के अधीन हो जाते हैं। इस श्लोक का आशय ये है, पहले लिखा है कि जो लोग सत्संग करते हैं और दूसरा लिखा है जो प्रेमी संतों के पास रहकर।
भगवान की लीला कथा को सुनते हैं। पहला था सत्संग करते हैं, दूसरा लिखा है लीला कथा को सुनते हैं। वो लोग भगवान पर विजय प्राप्त कर लेते हैं, ऐसा ब्रह्मा जी ने कहा है। आगे पढ़ते हैं, भगवान आपकी भक्ति सब प्रकार के कल्याण का मूल स्तोत्र है, उद्गम है। जो लोग उसे छोड़कर केवल ज्ञान की प्राप्ति के लिए श्रम उठाते और दुख भोगते हैं, उनको बस क्लेश ही क्लेश हाथ लगता है और जो कुछ नहीं और कुछ नहीं। जैसे थोथी भूसी कूटने वाले को केवल श्रम ही मिलता है, चावल नहीं। हे अच्युत, हे अनंत, इस लोक में पहले भी बहुत से योगी हो गए हैं। जब उन्हें योग आदि के द्वारा आपकी प्राप्ति न हुई, तब उन्होंने अपने लौकिक और वैदिक समस्त कर्म आपके चरणों में समर्पित कर दिए। उन समर्पित कर्मों से तथा आपकी लीला कथा से उन्हें आपकी भक्ति प्राप्त हुई। उस भक्ति से ही आपके स्वरूप का ज्ञान प्राप्त करके उन्होंने बड़ी सुगमता से आपके परम पद की प्राप्ति कर ली। हे अनंत, आपके सगुण निर्गुण दोनों स्वरूपों का ज्ञान कठिन होने पर भी निर्गुण स्वरूप की महिमा इंद्रियों का प्रत्याहार करके शुद्ध अंतःकरण से शुद्ध अंतःकरण से जानी जा सकती है। इससे जो पहले वाला श्लोक लिखा है उसमें अर्थ ये लिखा है केवल कि जितने भी कर्म वो करते हैं लौकिक वैदिक, उन सबको भगवान को समर्पित कर देते हैं और उससे उनको भक्ति मिलती है। ये लिखा है जैसे लौकिक और वैदिक समस्त कर्म आपके चरणों में समर्पित कर दिए, उन्हें आपकी भक्ति प्राप्त हुई, उससे उनको भक्ति प्राप्त हुई। उस भक्ति से ही आपके स्वरूप का ज्ञान प्राप्त करके उन्होंने बड़ी सुगमता से परम पद की प्राप्ति कर ली, मतलब भगवत प्राप्ति कर ली। आगे पढ़ते हैं, एक बार इसको फिर से पढ़ते हैं। हे अनंत, आपके सगुण निर्गुण दोनों स्वरूपों का ज्ञान कठिन होने पर भी निर्गुण स्वरूप की महिमा इंद्रियों का प्रत्याहार करके शुद्ध अंतःकरण से जानी जा सकती है। मतलब निर्गुण स्वरूप जो है भगवान का, उसको जानने के लिए अंतःकरण जो है वो शुद्ध होना चाहिए, तभी जान सकते हैं। अंतःकरण में मन, बुद्धि और अभिमान ये तीनों आते हैं, तो ये तीनों जिसका शुद्ध होगा वही निर्गुण स्वरूप को समझ सकता है, और वो बहुत मुश्किल है वो चीज़। आगे पढ़ते हैं, जानने की प्रक्रिया ये है कि विशेष आकार के परित्याग पूर्वक आत्माकार अंतःकरण का साक्षात्कार किया जाए। ये आत्मकारता घटपट आदि रूप के समान ज्ञेय ज्ञेय नहीं है, मतलब जानी नहीं जा सकती, प्रत्युत आवरण का भंग मात्र है। ये साक्षात्कार, ये ब्रह्म है, मैं ब्रह्म को जानता हूँ, इस प्रकार नहीं, किंतु स्वयं प्रकाश रूप से हुई रूप से ही होता है। परंतु भगवान, जिन समर्थ पुरुषों ने अनेक जन्मों तक परिश्रम करके पृथ्वी का एक एक परमाणु, आकाश के हिमकण, ओस की बूंदें तथा उसमें चमकने वाले नक्षत्र एवं तारों तक को गिन डाला है, उनमें भी भला ऐसा कौन हो सकता है जो आपके सगुण स्वरूप के अनंत गुणों को गिन सके।
प्रभु, आप केवल संसार के कल्याण के लिए ही अवतीर्ण हुए हैं। सो भगवान, आपकी महिमा का ज्ञान तो बहुत बड़ा ही कठिन है। इसलिए जो पुरुष क्षण क्षण पर बड़ी उत्सुकता से आपकी कृपा का ही भली भांति अनुभव करता रहता है और प्रारब्ध के अनुसार, तीन तरह के कर्म होते हैं, संचित, प्रारब्ध, क्रियमाण। प्रारब्ध वो होते हैं जिसमें से भगवान इस जन्म के लिए जो तय करते हैं कि इतने पुण्य और इतने पाप तुम इस जन्म में भोगोगे, वो होता है प्रारब्ध। तो भक्त लोग जो होते हैं भगवान की कृपा का अनुभव करते हैं और प्रारब्ध को झेल के ख़त्म कर देते हैं, पूरा कर लेते हैं और संचित वो करते नहीं हैं क्योंकि सारे कर्म भगवान को समर्पित करते जाते हैं। ठीक है, सारे कर्म जितने भी हैं वो भगवान को समर्पित करते जाते हैं, तो उनके संचित और क्रियमाण नहीं होते हैं, प्रारब्ध झेल के ख़त्म कर देते हैं और भगवान की कृपा का अनुभव करते हैं। आगे बढ़ते हैं। प्रारब्ध के अनुसार जो कुछ सुख या दुख प्राप्त होता है उसे निर्विकार मन से भोग लेता है एवं जो प्रेमपूर्ण हृदय, गदगद वाणी और पुलकित शरीर से अपने को अपने आप के अपने को आपके चरणों में समर्पित करता रहता है, इस प्रकार जीवन व्यतीत करने वाला पुरुष ठीक वैसे ही आपके परम पद का अधिकारी हो जाता है जैसे अपने पिता की संपत्ति का पुत्र। यहाँ पे ये शब्द आया है पिता की संपत्ति का पुत्र। ये भगवान की जो पराशक्ति है उसके लिए भी ये शब्द प्रयोग होता है। जैसे बालक जो होता है वो पिता की संपत्ति का अधिकारी नहीं होता है, लेकिन जब वो जवान हो जाता है तब वो पिता की संपत्ति का अधिकारी हो जाता है। यही जो उदाहरण मैंने दिया है, यही उदाहरण कई शास्त्रों में इस तरीके से दिया हुआ है कि हम लोग भगवान की भक्ति का, भगवान की भक्ति के अधिकारी हैं हम। जब हम जवान हो जाएंगे तब भगवान हमको अपने आप भक्ति दे देंगे। इसीलिए अगर हम अपना अंतःकरण शुद्ध कर लें तो भगवान हमको अपने आप अपनी भक्ति दे देंगे। और वो कैसे होगा? वो होगा प्रारब्ध झेल कर, निष्काम कर्मयोग से भगवान को सभी कर्म समर्पित करके और उनकी कृपा का अनुभव करके। आगे पढ़ते हैं। प्रभु, मेरी कुटिलता तो देखिए, आप अनंत आदि पुरुष परमात्मा हैं और मेरे जैसे बड़े बड़े मायावी भी आपकी माया के चक्र में हैं। फिर भी मैंने आप पर अपनी माया फैलाकर अपना ऐश्वर्य देखना चाहा। प्रभु, मैं आपके सामने ही हूँ ही क्या? क्या आग के सामने चिंगारी की कुछ भी गिनती है? भगवान, मैं रजोगुण से उत्पन्न हुआ हूँ, आपके स्वरूप को मैं ठीक ठीक नहीं जानता। इसी से अपने को आपसे अलग संसार का स्वामी मान बैठा था। मैं अजन्मा जगत करता हूँ। इन मायाकृत मोह के घने अंधकार से मैं मैं अंधा हो रहा था। इसलिए आप ये समझकर कि ये मेरे ही अधीन है, मेरा भृत्य है, इस पर कृपा करनी चाहिए, मेरा अपराध क्षमा कीजिए। मेरे स्वामी, प्रकृति महतत्व अहंकार, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी रूप आवरणों से घिरा हुआ ये ब्रह्मांड ही मेरा शरीर है और आपके एक एक रोम के छिद्र में ऐसे ऐसे अगणित ब्रह्मांड उसी प्रकार उड़ते पड़ते रहते हैं जैसे झरोखे की जाली में से आने वाली सूर्य की किरणों में रज के छोटे छोटे परमाणु उड़ते हुए दिखाई पड़ते हैं। कहाँ अपने परिणाम से साढ़े तीन हाथ के शरीर वाला अत्यंत शूद्र मैं और कहाँ आपकी अनंत महिमा। वृत्तियों की पकड़ में न आने वाले परमात्मन, जब बच्चा माता के पेट में रहता है तब अज्ञानवश अपने हाथ पैर पीटता है, परंतु माता उसे अपराध मान समझती है या उसके लिए वह कोई अपराध होता है। है और नहीं है, इन शब्दों से कही जाने वाली कोई भी वस्तु ऐसी है क्या जो आपकी कोखर कोख के भीतर ना हो। श्रुतियाँ कहती हैं कि जिस समय तीनों लोक प्रलयकालीन जल में लीन थे, उस समय उस जल में स्थित श्री नारायण के नाभि कमल से ब्रह्मा का जन्म हुआ। उनका यह कहना किसी प्रकार असत्य नहीं हो सकता। तब आप ही बतलाइए प्रभु, क्या मैं आपका पुत्र नहीं हूँ? प्रभु, आप समस्त जीवों के आत्मा हैं, इसलिए आप नारायण, नारायण शब्द का अर्थ है नार, नार शब्द का अर्थ है जीव और अयन शब्द का अर्थ है आश्रय है। आप समस्त जगत के और जीवों के अधीश्वर हैं, इसलिए आप नारायण, नार जीव और अयन प्रवर्तक हैं। आप समस्त लोकों के साक्षी हैं, इसलिए भी नारायण, नार जीव अयन जानने वाले हैं। अयन के तीन अर्थ लिखे हैं यहाँ पे, पहले लिखा है आश्रय, दूसरा लिखा है प्रवर्तक और तीसरा लिखा है जानने वाले। नर से उत्पन्न होने वाले जल में निवास करने के कारण जिन्हें नारायण, नार का अर्थ जल भी होता है। पहले तो तीन शब्दों में जीव कहा था, अब यहाँ पे कहा है जल, ये भी अर्थ होता है। जिन्हें नारायण, जल और अयन का अर्थ है निवास स्थान। यहाँ पे कहीं कहीं शास्त्रों में कहीं कहीं शब्दों का अर्थ अलग अलग भी होता है, इसलिए ऐसे यहाँ पे लिखा है। निवास स्थान कहा जाता है, वह भी आपके एक अंश ही हैं। वह अंश रूप से दिखना भी सत्य नहीं है, आपकी माया ही है। भगवान, यदि आपका वह विराट स्वरूप सचमुच उस समय जल में ही था तो मैंने उसे उसी समय क्यों नहीं देखा जब मैं कमल नाल के मार्ग से उसे सौ वर्ष तक जल में ढूंढता रहा। फिर मैंने जब तपस्या की तब उसी समय मेरे हृदय में उसका दर्शन कैसे हो गया और फिर कुछ ही क्षणों में वह पुनः क्यों नहीं दिखा, अंतर्धान क्यों हो गया। ये यहाँ पे जो लिखा हुआ है इसका अर्थ यह है कि जब ब्रह्मा जी का जन्म हुआ था कमल से, तब कमल के ऊपर बैठे हुए थे, उन्होंने चारों तरफ देखा तो उनको सिर्फ जल ही जल दिख रहा था। तो उन्होंने सोचा कि मेरा स्रोत क्या है, मेरा जन्म कहाँ से हुआ। तो वो उसी कमल की, कमल के अंदर ही वो जाते गए अंदर और सौ वर्ष तक उन्होंने जाने का प्रयत्न किया।
और उनको उसका कोई भी छोर नहीं मिला। तब फिर वो वापस आ गए और उनको एक आकाशवाणी हुई। उस आकाशवाणी में ये बताया गया कि ब्रह्मा जी को कि तप करो। फिर उन्होंने जब तप किया तब उनको भगवान का साक्षात्कार हुआ। तो इसीलिए यहाँ ऐसे लिखा, मैं इसको दोबारा पढ़ लेता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। भगवान, यदि आपका विराट स्वरूप सचमुच उस समय जल में ही था तो मैंने उसी समय क्यों नहीं देखा? ठीक है, उस समय उनको नहीं दिख रहा था। जब मैं कमल लाल के मार्ग से उसे सौ वर्ष तक जल में ढूंढता रहा, फिर मैंने जब तपस्या की तब उसी समय मेरे हृदय में उसका दर्शन कैसे हुआ? उनका साक्षात्कार तब हुआ जब उन्होंने तप कर लिया था। और फिर कुछ ही क्षणों में वह पुनः क्यों नहीं दिखा, अंतर्धान क्यों हो गया? फिर अंतर्धान हो गया था। माया का नाश करने वाले प्रभु, दूर की बात कौन करे? अभी इसी अवतार में आपने इस बाहर दिखने वाले जगत को अपने पेट में ही दिखला दिया, जिसे देखकर माता यशोदा चकित हो गई थी। इससे यही तो सिद्ध होता है कि ये संपूर्ण विश्व केवल आपकी माया ही माया है। जब आपके सहित ये संपूर्ण विश्व जैसा बाहर दिखता है वैसा ही आपके उदर में भी दिखा, तब क्या ये सब आपकी माया के बिना ही आप में प्रतीत हुआ? अवश्य ही आपकी लीला है। उस दिन उस दिन की बात जाने दीजिए, आज की ही लीजिए। क्या आज आपने मेरे सामने अपने अतिरिक्त संपूर्ण विश्व को अपनी माया का खेल नहीं दिखलाया है? पहले आप अकेले थे, फिर संपूर्ण ग्वाल बाल बछड़े और छड़ी छीके भी आप ही हो गए। इस उसके बाद मैंने देखा कि आपके वह सब रूप चतुर्भुज हैं और मेरे सहित सब के सब तत्व उनकी सेवा कर रहे हैं। आ, आपने अलग अलग उतने ही ब्रह्मांडों का रूप भी धारण कर लिया था, परंतु अब आप केवल अपरिमित अद्वितीय ब्रह्म रूप से ही शेष रह गए हैं। जो लोग अज्ञानवश आपके स्वरूप को नहीं जानते, उन्हीं को आप प्रकृति में स्थित जीव के रूप से प्रतीत होते हैं। उन पर अपनी माया का पर्दा डालकर सृष्टि के समय मेरे ब्रह्मा रूप से, पालन के समय अपने विष्णु रूप से और संहार के समय रुद्र के रूप में प्रतीत होते हैं। प्रभु, आप सारे जगत के स्वामी और विधाता हैं। अजन्मा होने पर भी आप देवता, ऋषि, मनुष्य, पशु, पक्षी और जलचर आदि योनियों में अवतार ग्रहण करते हैं, इसलिए कि इन रूपों के द्वारा दुष्ट पुरुषों का घमंड तोड़ दें और सत्पुरुषों के पर अनुग्रह करें। ये भगवान के अवतार का और कारण बताएं। लेकिन मैं फिर कहता हूँ कि भगवान के अवतार लेने का प्रमुख कारण परित्राण है, आनंद देना उन संतों को जिनकी भगवत प्राप्ति हो चुकी है। आगे पढ़ते हैं, भगवान आप अनंत परमात्मा और योगेश्वर हैं। जिस समय आप अपनी योग माया का विस्तार करके लीला करने लगते हैं, उस समय त्रिलोकी में ऐसा कौन है जो ये जान सके कि आपकी लीला कहाँ, किस लिए, कब और कितनी होती है? कोई नहीं जानता। मतलब आगे पढ़ते हैं, इसलिए ये संपूर्ण जगत स्वप्न के समान असत्य, अज्ञान स्वरूप और दुख पर दुख देने वाला है। आप परमानंद, परम ज्ञान स्वरूप एवं अनंत हैं। यह माया से उत्पन्न एवं विलीन होने पर भी आप में आपकी सत्ता से सत्य के समान प्रतीत होता है।
प्रभु, आप ही एकमात्र सत्य हैं, क्योंकि आप सबके आत्मा जो हैं, आप पुराण पुरुष होने के कारण समस्त जन्म आदि विकारों से रहित हैं। आप स्वयं प्रकाश हैं, इसलिए देश, काल और वस्तु जो जो प्रकाश हैं, किसी प्रकार आपको सीमित नहीं कर सकते। आप उनके भी आदि प्रकाशक हैं। आप अविनाशी होने के कारण नित्य हैं। आपका आनंद अखंडित है। आप में ना तो किसी प्रकार का मल है और ना अभाव। आप पूर्ण एक हैं। समस्त उपाधियों से मुक्त होने के कारण आप अमृत स्वरूप हैं। आपका यह ऐसा स्वरूप समस्त जीवों का ही अपना स्वरूप है, जो गुरु रूप सूर्य से तत्व ज्ञान रूप दिव्य दृष्टि दिव्य दृष्टि प्राप्त करके उससे आपको अपने स्वरूप के रूप में साक्षात्कार कर लेते हैं, वह उस, इस झूठे संसार सागर को मानो पार कर जाते हैं। संसार सागर के झूठा होने के कारण इससे पार जाना भी अविचार दशा की दृष्टि से ही है। इस श्लोक का अर्थ है कि जो गुरु की सहायता से, यहाँ लिखा था ना पीछे, लिखा था जो गुरु रूप सूर्य से तत्व ज्ञान रूप दिव्य दृष्टि, इसका कहने का आशय यह है कि जो गुरु की सहायता से भगवान को जान लेते हैं, भगवान की भक्ति कर लेते हैं, वे संसार को पार कर जाते हैं। ये लिखा है सागर को मानो पार कर जाते हैं। जैसे कबीरदास जी ने कहा था, कहते कबीर सुनो भाई साधो, पार उतर गए संत जनारे। वो कह रहे थे कि भगवत प्राप्ति करो, देखो कितने संत ने, कितने संतों ने प्राप्ति कर ली है इस इस संसार में। आगे पढ़ते हैं, जो पुरुष परमात्मा को आत्मा के रूप में नहीं जानते, उन्हें उस अज्ञान के कारण ही इस नाम रूपात्मक निखिल प्रपंच की उत्पत्ति का भ्रम हो जाता है, किंतु ज्ञान होते ही इसका अत्यंत आत्यंतिक प्रलय हो जाता है। जैसे रस्सी में भ्रम के कारण ही सांप की प्रतीति होती है और भ्रम के निवृत्त होते ही उसकी निवृत्ति हो जाती है। यहाँ पे आत्मा का अर्थ ये है कि सब कुछ हमारे भगवान है, केवल बाकी सब कुछ झूठ है। जैसे स्वप्न का स्वप्न का उदाहरण दिया हुआ है। संसार संबंधी बंधन और उससे मोक्ष, ये दोनों ही नाम अज्ञान से कल्पित हैं। वास्तव में ये अज्ञान के ही दो नाम हैं। ये सत्य और ज्ञान स्वरूप परमात्मा से भिन्न अस्तित्व नहीं रखते। ये जो लिखा है सत्य और ज्ञान स्वरूप, एक वेद में भी मंत्र है, सत्यम ज्ञान अनंतम ब्रह्म, ये वैसा ही लगता है। जैसे सूर्य में दिन और रात का भेद नहीं, वैसे ही विचार करने पर अखंड चित्त स्वरूप केवल शुद्ध आत्म तत्व में ना बंधन है और ना तो मोक्ष। भगवान, कितने आश्चर्य की बात है कि आप हैं अपने आत्मा, पर लोग आपको पराया मानते हैं।
और शरीर आदि हैं पराए, किंतु उनको आत्मा मान बैठते हैं, मतलब अपना मान बैठते हैं। ये सोचते हैं कि मैं शरीर हूँ, मैं जीव नहीं हूँ, ये सोचते हैं। मैं आत्मा नहीं हूँ, मतलब मैं जीव को आत्मा कहता हूँ, क्योंकि आत्मा शब्द का अर्थ कहीं कहीं ब्रह्म होता है और कहीं कहीं जीव होता है, इसलिए मैं आत्मा शब्द प्रयोग नहीं करना चाहूँगा, आत्मा शब्द मैं प्रयोग नहीं करता हूँ। तो जहाँ से वो ये मान लेते हैं कि मैं शरीर हूँ, वहीं से उन पर माया और हावी हो जाती है और वहीं से उनका दृष्टिकोण संसार को देखने का बदल जाता है। इसलिए जब भी पहला जो बताया जाता है भगवत प्राप्ति में, सबसे पहले बात यही बताई जाती है कि आप ये मानिए कि मैं शरीर नहीं हूँ। आगे पढ़ते हैं, और शरीर आदि हैं पराए, किंतु उनको आत्मा मान बैठते हैं और इसके बाद आपको कहीं अलग ढूँढने लगते हैं। भला अज्ञानी जीवों का ये कितना बड़ा अज्ञान है। हे अनंत, आप तो सबके अंतःकरण में ही विराजमान हैं। यहाँ लिखा हुआ है अंतःकरण में ही विराजमान है। उपनिषदों में ऐसा लिखा गया है भगवान के बारे में कि एक एक शरीर है, ठीक है, शरीर के अंदर एक हृदय है, हृदय में एक एक शहर है जिसको कहते हैं ब्रह्मपुर, ठीक है, और ब्रह्मपुर में एक आंगन है और उस आंगन में कुछ है, उसको जानो, ऐसा लिखा है उपनिषदों में। वो इनडायरेक्टली यही कह रहे हैं कि भगवान को जानो। आगे पढ़ते हैं, इसलिए संत लोग आपके अतिरिक्त जो कुछ प्रतीत हो रहा है उसको परित्याग करते हुए अपने भीतर ही आपको ढूंढते हैं, क्योंकि यद्यपि रस्सी में सांप नहीं है, फिर भी उस प्रतीयमान सांप को मिथ्या निश्चय किए बिना भला कोई सत्पुरुष सच्ची रस्सी को कैसे जान सकता है। अपने भक्तजनों के हृदय में स्वयं स्फुरित होने वाले भगवान आपके ज्ञान स्वरूप और महिमा ऐसी ही है। उस कल्पित जगत का नाश हो जाता है, फिर भी जो पुरुष आपके युगल चरण कमलों का तनिक सा भी कृपा प्रसाद प्राप्त कर लेता है, उससे अनुग्रहित हो जाता है, वही आपकी सच्चिदानंदमयी महिमा का तत्व जान सकता है। इसका आशय भी यही है कि जो आपकी कृपा को अनुभव करता है वही आपको जान सकता है, अपने परिश्रम से नहीं जान सकता। आगे पढ़ते हैं, दूसरा कोई भी ज्ञान वैराग्य आदि साधन रूप अपने प्रयत्न से बहुत काल तक कितना भी अनुसंधान करता रहे, वह आपकी महिमा का यथार्थ ज्ञान नहीं प्राप्त कर सकता। इसका आशय यही है कि भगवान भगवान को जानने के लिए उनकी कृपा ही चाहिए। अगर कोई हजारों सालों तक, कल्पों तक तप करता रहे, फिर भी भगवान को नहीं जान सकता, फिर भी भगवान भगवत प्राप्ति उसकी नहीं होगी। वो तभी होगी जब भगवान कृपा करेंगे। ये यहाँ लिखा है, इसीलिए कृपा प्रसाद प्राप्त कर लेता है वही भगवान को जान सकता है। फिर चाहे वो बहुत काल तक कितना भी अनुसंधान करता रहे, वो नहीं जान सकता। आगे पढ़ते हैं, इसलिए भगवान मुझे इस जन्म में, दूसरे जन्म में अथवा किसी पशु पक्षी आदि के जन्म में भी ऐसा सौभाग्य प्राप्त हो कि मैं आपके दासों में से कोई एक दास हो जाऊं और फिर आपके चरण कमलों की सेवा करूं। मेरे स्वामी, जगत के बड़े बड़े यज्ञ सृष्टि के प्रारंभ से लेकर अब तक आपको पूर्णतः तृप्त ना कर सके, परंतु आपने रज की गायों और ग्वालिनों के बछड़े एवं बालक बनकर उनके स्तनों का अमृत सा दूध बड़े उमंग से पिया है। वास्तव में उन्हीं का जीवन सफल है, वही अत्यंत धन्य है। अहो, आनंद आदि व्रजवासी गोपों के धन्य भाग्य हैं। वास्तव में उनका अहो भाग्य है, क्योंकि परमानंद स्वरूप सनातन परिपूर्ण ब्रह्म आप उनके अपने सगे संबंधी और सुहृद हैं। हे अच्युत, इन व्रजवासियों के सौभाग्य की महिमा तो अलग रही। मन आदि ग्यारह इंद्रियों के अधिष्ठात्र देवता के रूप में रहने वाले महादेव आदि हम लोग बड़े ही भाग्यवान हैं, क्योंकि इन व्रजवासियों की मन आदि ग्यारह इंद्रियों को प्याले बनाकर हम आपके चरण कमलों का अमृत से भी मीठा, मदिरा से भी मादक मधुर मकरंद रस पान करते रहते हैं। जब उसका एक एक इंद्रिय से पान करके हम धन्य धन्य हो रहे हैं, तब समस्त इंद्रियों से उसका सेवन करने वाले व्रजवासियों की तो बात ही क्या है। प्रभु, इस व्रजभूमि में, इस व्रजभूमि के किसी वन और विशेष करके गोकुल में किसी भी योनि में जन्म हो जाए, यही हमारे लिए बड़े सौभाग्य की बात होगी, क्योंकि यहाँ जन्म हो जाने पर आपके किसी न किसी प्रेमी के चरणों की धूली अपने ऊपर पड़ ही जाएगी। प्रभु, आपके प्रेमी व्रजवासियों का संपूर्ण जीवन आपका ही जीवन है। आप ही उनके जीवन के एकमात्र सर्वस्व हैं, इसलिए उनके चरणों की धूली मिलना आपके ही चरणों की धूली मिलना है, और आपके चरणों की धूली को तो श्रुतियां भी अनादिकाल से अब तक ढूंढ रही हैं। देवताओं के भी आराध्य देव प्रभु, इन व्रजवासियों को इनकी सेवा के बदले में आप क्या फल देंगे? संपूर्ण फलों के फलस्वरूप आपसे बढ़कर और कोई फल तो है ही नहीं। ये सोच कर मेरा चित्त मोहित हो रहा है। आप उन्हें अपना स्वरूप भी देकर उऋण नहीं हो सकते, क्योंकि आपके स्वरूप को तो उस पूतना ने भी अपने संबंधियों अघासुर, बकासुर आदि के साथ प्राप्त कर लिया, जिसका केवल वेश ही साध्वी स्त्री का था, पर जो हृदय से महान क्रूर थी। इसमें ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि आपने अपने स्वरूप को तो पूतना, अघासुर और इन लोगों को भी दे दिया, तो इन ब्रजवासियों को आप क्या देंगे जो उनसे भी ऊपर होगा? ऐसी कौन सी वस्तु आप उनको देंगे? आगे पढ़ते हैं। फिर जिन्होंने अपने घर, धन, स्वजन, प्रिय शरीर, पुत्र, प्राण और मन सब कुछ आपके ही चरणों में समर्पित कर दिया है, जिनका सब कुछ आपके ही लिए है, उन व्रजवासियों को भी वही फल देकर आप कैसे उऋण हो सकते हैं? सच्चिदानंद स्वरूप श्याम सुंदर तभी तक राग द्वेष आदि दोष चारों के समान सर्वस्व अपहरण करते रहते हैं, तभी तक घर और सगे संबंधी कैद की तरह संबंध के बंधनों में बांध रखते हैं, और तभी तक मुंह पैर की बेड़ियों की तरह जकड़े रखता है जब तक जीव आपका नहीं हो जाता।
ये मंत्र देखिए कितना अच्छा है। लिखा है कि तभी तक राग द्वेष, राग द्वेष जो है दोष चारों के समान सर्वस्व अपहरण करते रहते हैं। राग द्वेष आपको दुख देते रहते हैं। तभी तक घर और सगे संबंधी आपको पकड़े रहते हैं और तभी तक मोह पैर की बेड़ियों की तरह जकड़े रखता है। मोह जो है, पहले लिखा था राग द्वेष और फिर लिखा है घर और संबंधी और फिर लिखा है मोह। जब तक जीव आपको आपका नहीं हो जाता तब तक आपको सब पकड़े रहते हैं, मतलब माया पकड़े रहती है। प्रभु, आप विश्व के बखेड़े से सर्वथा रहित हैं, फिर भी अपने शरणागत भक्तजनों को अनंत आनंद वितरण करने के लिए पृथ्वी में अवतार लेकर विश्व के समान ही लीला विलास का विस्तार करते हैं। मेरे स्वामी, बहुत कहने की आवश्यकता नहीं। जो लोग आपकी महिमा जानते हैं वे जानते रहें। मेरे मन, वाणी और शरीर तो आपकी महिमा जानने में सर्वथा असमर्थ हैं। वेदों में, उपनिषदों में ऐसा लिखा है कि जो कहता है कि भगवान को मैं नहीं जानता वो जानता है, और जो कहता है कि मैं जानता हूँ वो नहीं जानता। ऐसा उपनिषद में लिखा है, एक उपनिषद में लिखा है। आगे पढ़ते हैं। सच्चिदानंद स्वरूप श्री कृष्ण, आप सबके साक्षी हैं, इसलिए आप सब कुछ जानते हैं। आप समस्त जगत के स्वामी हैं। ये संपूर्ण प्रपंच आप में ही स्थित है। आप में मैं और क्या कहूँ, अब आप मुझे स्वीकार कीजिए। मुझे अपने लोक में जाने की आज्ञा दीजिए। सबके मन प्राण को अपनी रूप माधुरी से आकर्षित करने वाले श्याम सुंदर, आप यदुवंश रूप कमल को विकसित करने वाले सूर्य हैं। प्रभु, पृथ्वी देवता, ब्राह्मण और पशु रूप समुद्र की अभिवृद्धि करने वाले चंद्रमा भी आप ही हैं। आप पाखंडियों के धर्म रूप रात्रि का घोर अंधकार नष्ट करने के लिए सूर्य और चंद्रमा दोनों के ही समान हैं। पृथ्वी पर रहने वाले राक्षसों के नष्ट करने वाले आप चंद्रमा, सूर्य आदि समस्त देवताओं के भी परम पूजनीय हैं। भगवान, मैं अपने जीवन भर महाकाल पर्यंत आपको नमस्कार ही करता रहूं। महाकाल पर्यंत, महाकल्प पर्यंत लिखा है। महाकल्प जो तब होता है जब जब दूसरे ब्रह्मा आते हैं। सौ वर्ष ब्रह्मा जी की आयु होती है, वो जब वो पूरी हो जाती है उसके बाद दूसरा ब्रह्मा आते हैं, तो उस समय उसको कहते हैं महाकल्प। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। ये जो भी ब्रह्मा जी ने स्तुति करी है ना, ये अपने आंखों में बिल्कुल आंसू लेकर स्तुति करी है, रोते हुए भगवान के सामने। मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ कि उन्होंने किस भाव से स्तुति करी थी ये वाली पूरी। पिछले अध्याय में हम लोगों ने पढ़ा था, ऐसे लिखा था, फिर धीरे धीरे उठे और अपने नेत्रों के आंसू पोछे। प्रेम और मुक्ति के एकमात्र उद्गम भगवान को देखकर उनका सिर झुक गया। वह कांपने लगे। अंजलि बांधकर बड़ी नम्रता और एकाग्रता के साथ गदगद वाणी से वे भगवान की स्तुति करने लगे।
आगे पढ़ते हैं। श्री शुकदेव जी कहते हैं, परीक्षित, संसार के रचयिता ब्रह्मा जी ने इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण की स्तुति की। इसके बाद उन्होंने तीन बार परिक्रमा करके उनके चरणों में प्रणाम किया और फिर अपने गंतव्य स्थान सत्यलोक में चले गए। ब्रह्मा जी सत्यलोक में रहते हैं और उनके साथ और भी ऋषि मुनि रहते हैं। सत्यलोक से नीचे महलोक, जनलोक, तपलोक ये भी आते हैं। ब्रह्मा जी ने बछड़ों और ग्वाल बालकों को पहले ही यथास्थान पहुंचा दिया था। भगवान श्री कृष्ण ने ब्रह्मा जी को विदा कर दिया और बछड़ों को लेकर यमुना जी के पुलिन पर आए, जहां वे अपने सखा अपने सखा ग्वाल बालों को पहले छोड़ गए थे। परीक्षित अपने जीवन सर्वस्व प्राण वल्लभ श्री कृष्ण के वियोग में यद्यपि एक वर्ष बीत गया था, तथापि उन ग्वाल बालकों को वह समय आधे क्षण के समान जान पड़ा। क्यों ना हो भगवान की विश्वमोहिनी योग माया से मोहित जो हो गए थे। यहाँ पे लिखा है आधे क्षण के समान, ऐसा क्यों? क्योंकि सत्यलोक में जो समय चलता है वो बहुत ही तेज़ है यहाँ के हिसाब से। जैसे मैंने बताया था कि स्वर्गलोक में जो है वो हमारा जो एक जो स्वर्गलोक का जो एक दिन होता है वो हमारा एक साल होता है, इसलिए छः महीने रात रहती है वहाँ पे, छः महीने दिन रहता है। और पितृलोक में जो समय चलता है वो एक महीने वहाँ हमारा एक महीने जब बीतता है तो वहाँ का एक दिन होता है केवल पितृलोक में, और स्वर्गलोक में एक साल होता है। मैंने बताया ही था पहले कि दो कल्प का एक दिन होता है, तो आप समझ सकते हैं। इसलिए वो बिल्कुल ब्रह्मा जी बस एक आधे क्षण के लिए लेके गए होंगे उन ग्वाल बालों को, फिर वापस तुरंत ले आए होंगे, और यहाँ पे धरती पे एक साल हो गया होगा। आगे पढ़ते हैं। जगत के सभी जीव उसी माया से मोहित होकर शास्त्र और आचार्यों के बार बार समझाने पर भी अपने आत्मा को निरंतर भूले हुए हैं। वास्तव में उस माया की ऐसी ही शक्ति है, भला उससे मोहित होकर जीव यहाँ क्या क्या नहीं भूल जाते हैं। परीक्षित, भगवान श्री कृष्ण को देखते ही ग्वाल बालों ने बड़ी उतावली से कहा, भाई तुम भले आए, स्वागत है स्वागत। अभी तो हमने तुम्हारे बिना एक और भी नहीं खाया है। आओ इधर आओ, आनंद से भोजन करो। तब हंसते हुए भगवान ने ग्वाल बालकों के साथ भोजन किया और उन्हें अघासुर के शरीर का ढांचा दिखाते हुए वन से व्रज में लौट आए। श्री कृष्ण के सिर पर मोर पंख का मनोहर मुकुट और घुंघराले बालों में सुंदर सुंदर महम महम महकती हुई महकते हुए पुष्प गूंथ रहे थे। नई नई रंगीन धातुओं से श्याम शरीर पर चित्रकारी की हुई थी। वह चलते समय रास्ते में उच्च स्वर से कभी बांसुरी, कभी पत्ते और कभी सींगी बजाकर वाद्योत्सव में मग्न हो रहे हैं। पीछे पीछे ग्वाल बाल उन उनकी लोक पावन कीर्ति का गान करते जा रहे हैं। कभी वह नाम ले लेकर अपने बछड़ों को पुकारते तो कभी उनके साथ लाड़ लड़ाने लगते। मार्ग के दोनों ओर गोपियों गोपियां खड़ी हैं, जब वे कभी तिरछे नेत्रों से उनकी नज़र में नज़र मिला देते हैं, तब गोपियां आनंद मुग्ध हो आनंद मुग्ध हो जाती हैं। उस इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण ने गोष्ठ में प्रवेश किया। परीक्षित, उसी दिन बालकों ने व्रज में जाकर कहा कि आज यशोदा मैया के लाडले नंदनंदन ने वन में एक बड़ा भारी अजगर मार डाला है और उससे हम लोगों की रक्षा की है। राजा परीक्षित ने कहा, ब्राह्मण, व्रजवासियों के लिए श्री कृष्ण अपने पुत्र नहीं थे, दूसरे के पुत्र थे, फिर उनका श्री कृष्ण के प्रति इतना प्रेम कैसे हुआ? ऐसा प्रेम तो उनका अपने बालकों पर भी पहले कभी नहीं हुआ था। आप कृपा करके बतलाइए इसका क्या कारण है। श्री शुकदेव जी कहते हैं, राजन, संसार के सभी प्राणी अपने आत्मा से ही सबसे बढ़कर प्रेम करते हैं। पुत्र से, धन से या किसी से जो प्रेम होता है वह तो इसलिए कि वह वस्तुएं अपने आत्मा को प्रिय लगती हैं। ये जो मंत्र है ये बृहदारण्यक उपनिषद का मंत्र है, बिल्कुल ऐसा ही है। मैं एक पहले अध्याय में दिखा चुका हूँ, तो यहाँ पर यहाँ पे फिर से नहीं दिखाऊंगा। बस ये कह दूंगा कि उसमें मंत्र में ये लिखा था कि पहले इसमें ये लिखा होता है आत्मनस्तु कामाय पति प्रिय भवति, कि पति जो है वो पति के लिए प्रिय नहीं होता, अपने लिए प्रिय होता है। और फिर आखिरी में बस ये लिखा होता है कि जितनी भी संसार में जितनी भी चीज़ें हैं वो उस चीज़ के लिए प्रिय नहीं होती, दूसरे के लिए प्रिय नहीं होती है, केवल अपने आत्मा के लिए प्रिय होती है। वही यहाँ पे भी उसका आशय यही था मंत्र का कि पुत्र से, धन से या किसी से जो प्रेम होता है वह वस्तुएं अपने आत्मा को प्रिय लगती हैं, इसीलिए प्रेम होता है। आगे पढ़ते हैं, राजेंद्र, यही कारण है कि सभी प्राणियों का अपने आत्मा के प्रति जैसा प्रेम होता है वैसा अपने कहलाने वाले पुत्र, धन और ग्रह आदि में नहीं होता। नृपश्रेष्ठ, जो लोग देह को ही आत्मा मानते हैं, जो ये सोचते हैं कि शरीर ही मैं हूँ, वह ही वह भी अपने शरीर से जितना प्रेम करते हैं उतना प्रेम शरीर के संबंधी पुत्र, मित्र आदि से नहीं करते। जब विचार के द्वारा ये मालूम हो जाता है कि ये शरीर मैं नहीं हूँ, ये मेरा शरीर है, ये शरीर मेरा है, तब इस शरीर से भी आत्मा के समान प्रेम नहीं रहता। यही कारण है कि इस देह के जीर्ण शीर्ण हो जाने पर भी जीने की आशा प्रबल रूप से बनी रहती है, क्योंकि सभी लोग शरीर को मैं मानते हैं। इसी से ये बात सिद्ध होती है कि सभी प्राणी अपने आत्मा से ही सबसे बढ़कर प्रेम करते हैं और उसी के लिए इस सारे जग चराचर जगत से भी प्रेम करते हैं, उसके लिए करते हैं। बाकी जितनी भी वस्तुएं हैं उन सबसे प्रेम इसीलिए करते हैं क्योंकि प्रमुख रूप से वो अपने से प्रेम करते हैं। ठीक, आगे पढ़ते हैं, इन श्री कृष्ण को को ही तुम सब आत्माओं का आत्मा समझो। ऐसे भी शास्त्रों में आया है कि जो हमारा जो आत्मा है, जो जीव है, वो भगवान का शरीर है, उसके अंदर भगवान बैठे हैं। इसलिए जितने भी जीव हैं वो सब भगवान से सबसे अधिक प्रेम करते हैं। जितने भी जीव हैं संसार में वो सबसे अधिक जो है वो भगवान से प्रेम करते हैं। जैसे जैसे रामचरितमानस में भी आया है, चराचर जीव कोई, सकल राम प्रिय जान। राम जी जो है ना वो सबको प्रिय हैं, चाहे इस, इस दुनिया में जितने भी हैं सब, सभी जो हैं सबसे ज़्यादा किसको प्रेम करते हैं? राम जी को करते हैं। अब आप कह सकते हैं कि राम जी को तो कुछ लोग जानते भी नहीं, जैसे उसमें आया है। इन श्री कृष्ण को ही तुम सब आत्माओं का आत्मा समझो, संसार के कल्याण के लिए योग माया का आश्रय लेकर वे यहाँ देहधारी के समान जान पड़ते हैं। जितने भी हैं सब भगवान को सबसे ज़्यादा अधिक प्रेम करते हैं, क्योंकि वो ही आनंद है। सभी जो हैं वो सुख चाहते हैं, और सुख कैसा चाहते हैं? छांदोग्य उपनिषद में उस सुख को अलग-अलग नामों से कहा गया है। उस सुख को भूमा कहा गया है छांदोग्य उपनिषद में। अब उसको ऐसा शब्द क्यों दिया गया? क्योंकि उसकी एक कुछ फीचर्स या कुछ बातें बताई गई हैं जो उस आनंद में होती हैं, जो सभी को चाहिए होती हैं। क्या उसके क्या खूबियां हैं मतलब उस आनंद में? उसमें दो बातें हैं। एक है प्रतिक्षण वर्धमानम, ये नारद भक्त कि वो आनंद जो है वो ऐसा है जो प्रतिक्षण बढ़ता रहता है, और दूसरा अनंत मात्रा का होता है। ये दो गुण होते हैं उस आनंद में भगवान वाले, और यही दो गुण का आनंद जितने भी चराचर जीव हैं सबको चाहिए, सबको चाहिए ऐसा ही आनंद। अगर आप किसी से भी पूछेंगे कि तुम्हें क्या चाहिए तो वो यही कहेगा कि मैं आनंद चाहिए। और बाकी बाकी वस्तुएं जितनी भी वो करता है वो आनंद को प्राप्त करने के लिए ही करता है। और आनंद क्या है? आनंद स्वयं भगवान है। अब आनंद की दो मैंने दो फीचर्स क्या बताया, फिर से बताता हूँ। एक है जो नारद भक्ति दर्शन बताया गया है, प्रतिक्षण वर्धमानम, मतलब प्रतिक्षण बढ़ता रहता है, ऐसा आनंद। और दूसरा भूमा जिसको कहा गया है, भूमा में वो करेक्टरिस्टिक्स बताई गई है वाली, ये खूबी बताई गई है भूमा में कि अनंत मात्रा का आनंद है वो। ठीक है, तो ऐसा ही आनंद सबको चाहिए, और भगवान ही भगवान ही वह आनंद है, इसलिए भगवान सब सबसे ज़्यादा प्रिय है चराचर जीव को। ठीक है, आपको ये बात समझ में आ गई होगी जो यहाँ लिखा है। आगे पढ़ते हैं, फिर से इसको पढ़ते हैं और फिर कंटिन्यू करते हैं। इन श्री कृष्ण को ही तुम सब आत्माओं का आत्मा समझो। संसार के कल्याण के लिए योग माया का आश्रय लेकर, योग माया कहते हैं पराशक्ति हो भगवान की, आश्रय लेकर वे यहाँ देहधारी के समान जान पड़ते हैं। जो लोग भगवान श्री कृष्ण के वास्तविक स्वरूप को जानते हैं उनके लिए तो इस जगत में जो कुछ भी चराचर पदार्थ हैं अथवा इससे परे परमात्मा, ब्रह्म, नारायण आदि जो भगवत स्वरूप हैं, सभी श्री कृष्ण स्वरूप ही हैं। श्री कृष्ण के अतिरिक्त और कोई प्राकृत अप्राकृत वस्तु है ही नहीं। तीन तत्व बताए थे मैंने, ब्रह्म, जीव और माया, जिसमें से जीव जो माया है वो तो जड़ है तो उसको कंसीडर ही नहीं करते हैं, और जीव हम स्वयं हैं तो बचा क्या, सिर्फ भगवान ही बचे।
माया जड़ है, वो कुछ भी नहीं कर सकती अपने हिसाब से, उसको भगवान ही चला रहे हैं। उसका अस्तित्व इसलिए माना ही नहीं, इसलिए इसलिए ऐसा लिखा है कि श्री कृष्ण के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है। सभी वस्तुओं का अंतिम रूप अपने कारण में स्थित होता है। उस कारण के भी परम कारण है भगवान श्री कृष्ण। तब भला बताओ किस वस्तु को श्री कृष्ण से भिन्न बतलाएं। वो माया भी भगवान समेट लेते हैं जब संसार खत्म हो जाता है तो, और सिर्फ श्री कृष्ण बचते हैं। जिन्होंने पुण्य कीर्ति मुकुंद मुरारी के पद पल्लव की नौका का आश्रय लिया है, जो कि सत्पुरुषों का सर्वस्व है, उनके लिए यह भवसागर बछड़े के खुर के गड्ढे के समान है। उन्हें परम पद की प्राप्ति हो जाती है और उनके लिए विपत्तियों का निवास स्थान यह संसार नहीं रहता। इस श्लोक का अर्थ है, जिन्होंने भगवान की नौका का आश्रय लिया, मतलब भगवान का जिन्होंने आश्रय ले लिया है, जिन्होंने भगवान को सरेंडर कर दिया है। इसमें आश्रय कैसे लेते हैं भगवान का? इसमें ये ऐसे मानते हैं कि हम जैसे भी हैं भगवान के हैं, माया भगवान ने बनाई है, और हम जैसे भी हैं अच्छे बुरे वो भगवान के हैं, आपके हैं। ऐसे आश्रय भगवान का लेते हैं। तो ऐसे लिखा है। और यही बात जो मैंने बताई भी कि हम जैसे भी हैं भगवान के हैं, ये कुंती माता ने भी ऐसे ही कहा था भगवान से। ये भागवत में है शुरू के स्कंद में कि हम जैसे भी हैं आपके हैं, हमें आप स्वी-, आप स्वीकार करें हमें। उन्हें भगवान के परम पद की प्राप्ति हो जाती है जो भगवान का आश्रय ले लेते हैं। आगे पढ़ते हैं। परीक्षित, तुमने मुझसे पूछा था कि भगवान के पांचवें वर्ष की लीला ग्वाल बालों बा, ग्वाल बालों ने छठे वर्ष में कैसे कही, उसका सारा रहस्य मैंने तुम्हें बतला दिया। भगवान श्री कृष्ण की ग्वाल बालकों के साथ वन क्रीड़ा, अघासुर को मारना, हरी भरी हरी हरी घास से युक्त भूमि पर बैठकर भोजन करना, अप्राकृत रूपधारी बछड़ों और ग्वाल बालकों का प्रकट होना और ब्रह्माजी के द्वारा की हुई इस महान स्तुति को जो मनुष्य सुनता और कहता है उसको उस उसको धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। परीक्षित, इस प्रकार श्री कृष्ण और बलराम ने कुमार अवस्था के अनुरूप आंख में चौनी, सेतु बंधन, बंदरों की भांति उछलना कूदना आदि अनेकों लीलाएं करके अपनी कुमार अवस्था व्रज में ही त्याग दी। नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे पंद्रहवां अध्याय, धेनुकासुर का उद्धार और ग्वाल बालकों को कालिय नाग के विष से बचाना। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।